प्लीस सब्सक्राइब चैनल और प्रेस बेल आइकान ती गेट नोटिफिकेशन्स अब नूव विडियोज हेलो स्टुरेंट स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में हम पढ़ रहे हैं इन दिनो पेज लेयाउट टैब के बारे में कि पेज लेयाउट टैब में जो है वो कौन-कौन से उप्षन होते हैं तो इसमें हमने लास्ट लेक्चर में देखा था पेज लेयाउट में कि जो हम मार्जिन सैट कैसे करते हैं है ना पेज लेयाउट में हम जो उप्षन था मार्जिन सैट कैसे करते हैं गटर मार्जिन क्या होता है और आज हम देखने वाले हैं कि page orientation क्या होता है और कितने type का होता है तो page orientation क्या होगा page orientation होता है page की direction क्या है page orientation उस direction को कहा जाता है जिसमें एक document को print या display किया जाता है, है न, एक page होता है, जो हम A4 size page लेते हैं, print निकालने के लिए, वो print जो है, वो किस direction में निकाल ले या किस direction में हमें वो display करे, तो उसको बोला जाता है page orientation, आपने देखा होगा कि या तो हम page पे ऐसे print निकालते हैं, ऐसे, है न, या फिर ऐसे निकालते मतलब इस page को ऐसे दूसरी direction में लेके है ना या तो हम vertical direction में लेते हैं या फिर हम horizontal direction में page को लेते हैं तो इसी को page orientation कहा जाता है कि page orientation उस direction को कहा जाता है जिसमें document को print या फिर display किया जाता है page orientation का जो option होता है वो मिलेगा page layout tab के page setup group में page orientation का option कहा मिलेगा page layout के page setup group में मिलेगा ये दो type का होता है portrait या फिर landscape ये हमें देखना होता है कि हमारा जो document है उसका print हम कैसे निकालना चाते हैं सही रहेगा लेकिन by default जो होता है set जो होता है वो portrait होता है अगर हमें landscape में निकालना है तो हमें वहाँ पे changes करने पड़ते हैं जो orientation है उसको हम landscape कर देते हैं तो हमारा जो print निकलेगा page का वो landscape में निकलेगा तो ये दो type का है portrait and landscape portrait में जो page है वो ऐसा नजर आएगा ठीक है जो page है वो ऐसा नजर आएगा इसमें जो page की direction होगी वो कौन सी होगी vertical होगी पेज की direction वर्टिकल होगी पेज की उंचाई ज्यादा होगी चोडाई कम होगी पेज की उंचाई ज्यादा होगी चोडाई कम होगी हम A4 size page ले रहे हैं तो इसमें उंचाई तो ज्यादा होगी page की और चोड़ाई कम होगी ऐसी direction में अगर हम print निकाल रहे हैं तो वो portrait है लेकिन अगर page की जो direction है वो horizontal है मतलब page हमारा ऐसे है जिसमें page की चोड़ाई जो है वो जादा है और उंचाई कम है तो page की जो direction है वो कौन सी है landscape है तो जो page जो है वो print को portrait में लेना है या landscape में लेना है तो यह हम page layout के orientation group में जाके set कर सकते हैं orientation जो option है वहाँ पे जाएंगे उसमें option में लेंगे कि आपको portrait करना है या landscape करना है तो वहाँ पे जाके हम देखेंगे हम यह select कर सकते हैं portrait करना है तो portrait करेंगे landscape करना है तो landscape करेंगे तो यही दोनों option होते है page orientation का बहुत ही important question है अच्छे से कर लेना इसको next है page size page size में क्या होगा कि हम जो use कर रहे है वो page size क्या है by default जो page का size होता है इसमें वो letter होता है कई सारे page के size है इसमें letter है, legal है, a3 है a4 है, हम page size को बदल भी सकते हैं, बदलेंगे कैसे, page layout पे click करेंगे, page setup group पे जाएंगे, size option पे click करेंगे और page size को select करेंगे, जो भी हमें करना है, mainly हम a4 size पर print निकालते हैं, okay तो यह था page orientation और page size जब हम print निकालते हैं तो यह दोनों option use होते हैं, तो आपको यह अच्छे से देख लेना है पढ़ लेना है, समझ लेना है तो चलिए आज के लिए इतना ही मिलते हैं next lecture में, तब तक ऐसे पढ़ते रही है और मुस्कुराते रही है आपको यह थाज़ ए लेका झाल